आज राजस्तान से चुनाव परचार की शुरुवात हो रहे हैं, कितने दिन बूर्ड शो चलने वाला हैं, किस तरह से तरह नोर की इस पावन धरासर, जहां से डॉक्टर आजे सिंग चोटाला विधायक चुनकर राजस्तान विधान सवा में गया है, आज जन्नायक जनता पा जन्नायक जनता पार्टी मजबूती से चुनाव लड़ेगे, उसकी शुरुवात नोर से हैं, बहुत से डॉक्ट साब के पुराने साथी, आज फिफाना की इस पावन धरा पर जुड़े हैं, और मैं मानता हूँ, जैसे जैसे राजस्तान परदेश में यातरा चलेगी, वै वैसे वैसे ये कारवा बढ़ता रहेगा, वैसे वैसे जन्न समर्थन, जन्न भावनाओं के साथ कॉंग्रेस ने जो खिलवाड किया, उसके विरुद में जन्नायक जनता पार्टी के पक्षमें मजबूती के साथ जुड़ेगा, और एक बड़ा बदलाव राजस्तान जो च जाता है, मैं तो दुबारा एक चीज कहूंगा, जो सीकर में कही थी कि चावी का निशान होगा, मुख्य मंतरी किसान होगा, इस मुहीम के साथ राजस्तान प्रदेश की धरापर जन्नायक जन्नता पार्टी चुनाब रहेगा, इसमें चर्चा का दोर चलता रहेगा, मगर आज हम पूरी तोर पर जन्नायक जन्नता पार्टी के विस्तार और मजबूती के उपरा अगर कोई दोनों पार्टीों में सहमती बनेगी तो इसका निड़ने लिया जाएगा, जी तो हमारी त्यारी पहले भी और आज भी 25 से 30 सीटों की और उस पर मजबूती लिश्ट कब तक आजेगी दुश्यके नवरात्रों के अंदर पहले सूची जन्नायक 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 काम है और उसके बाद 2003 में भी विधानसवा सीट हमने जीतने का काम किया और उसके बाद भी जब तक डॉक्टर अजे सिंग चुटाला जी का समर्चनता कई लोग यहां से जीते हैं और जिस दिन समर्चन दूर हुआ दुबारा आप आप आए विधानसवा में मैं यह मानता हूँ कि जनता का प्यार डॉक्टर अजे सिंग चुटाला जी के प्रती है और नौर की जनता मजबूती की साथ उसके जाता रामगड कटपूतली और फटेपूर की जहां तक बात आती है से सिमावर्थी इलाके में तीट और रेडी बीजेपी पहले जे लिए जहां बात आ चुकी है उनने अपनी अनाउंस करती है हम अपनी त्यारी कर रहे हैं और हम अपनी कैंडिडेट्स की पहली सूची नवरातरों में